So good morning guys और Current Affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है, किसने F1 Italian Grand Prix 2020 race को जीत लिया? तो ये जीता था पियरे गैसली ने। ये फ्रांस से हैं और ये अल्फा टॉरी होंडा के ड्राइवर हैं। अच्छा, अभी आपको याद है ना 2020 में, यानी कि इस साल जितनी भी आपकी फार्मूला वन रेस होनी थी वो सारी हो चुकी है। टोटल 17 रेसेज होनी थी और यहाँ से डेफिनेटली आपके आने वाले एग्जाम में प्रश्न पूछा जाएगा। तो आपको ये सारे नाम याद होने चाहिए कि कौन सी रेस किसने जीती है, और इसको ट्रिक से मैंने आप लोगों को याद करवा दिया। 4 से 5 मिनट का ऑडियो मैंने तैयार कर दिया, अगर वो अभी तक आपने नहीं सुना तो सुन लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इससे भी बड़ी बात, अगर आप वो ट्रिक से सारे नाम याद कर लेते हो तो आपकी प्रैक्टिस के लिए इस पर क्विज भी तैयार कर दिया गया है। तो अपनी Crack EXAM एप्लीकेशन अगर आपने अपडेट कर लिया हो तो वहाँ पे आपको क्विज मिल जाएगी, और अगर Crack EXAM एप्लीकेशन को आपने अपडेट नहीं किया तो उसे अपडेट ज़रूर कर लीजिएगा और वहाँ पे क्विज लगाइए, अच्छे से इनकी प्रैक्टिस कीजिएगा। तो हमारा अगला प्रश्न क्या है, द कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा रामचंद्र गुहा ने। फिर है वोडा आइडिया ने अपना नाम बदलकर क्या कर दिया, वी आई कर दिया। वोडाफोन आइडिया के एमडी सीईओ हैं Ravindra
It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. एक ऐसा चैलेंज जो बैंक एग्जाम्स के एस्पिरेंट्स को लाएगा उनके मंजिल के करीब, where you put your knowledge to test and battle it out with the best, ताकि आपकी तैयारी बने और भी पक्की। Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for bank exams till date, जहां आपको मिलेंगे बेस्ट ऑफ क्वेश्चंस जिन्हें सेट किया है बेस्ट educators ने। देखिए detailed video solutions top educator से हर contest के बाद। लीजिए हर कॉम्बैट को लाइव और पाइए रियल टाइम रैंकिंग्स और जीतिए अमेजिंग प्राइजेस। लगातार हर contest में पार्टिसिपेट करें और अपनी रेटिंग्स इंप्रूव करें। Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Unacademy subscriptions for top rankers. Fuel your inner fire for the ultimate bank exam challenge. Unacademy Combat. Register now.
Of Indian automobile manufacturing का नया अध्यक्ष किसे चुना गया? केनिची आयुकावा को। मारुति सुजुकी के एमडी सीईओ हैं ये। अच्छा, मारुति सुजुकी के चेयरमैन का नाम भी आपको याद होना चाहिए, उनका नाम है आर सी भार्गव। इन्होंने भी एक बुक लिखी थी जिसका नाम है getting competitive a practitioner's guide for India. फिर है नीले आसमान हेतु स्वच्छ वायु का पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया, यानी कि international day of clean air for blue skies. तो आंसर होगा 7 सितंबर को।
फिर है भारत हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी हासिल करने वाला कौन सा देश बना? तो आंसर होगा चौथा देश। इससे पहले तीन कौन से हैं? रशिया, यूएसए, चाइना। फिर है स्वामी विवेकानंद भारती का निधन हो गया, वो किसके प्रमुख थे? इडनीर मठ के। केरल के शंकराचार्य माना जाता था इनको, निधन हो गया इनका। फिर है सऊदी अरब के बाद किस देश ने यूनाइटेड अरब अमीरात के लिए अपने एरोस्पेस से उड़ान भरने की अनुमति दे दी? तो आंसर होगा बहरीन ने। ने। फिर है किस राज्य या यूनियन टेरिटरी ने ऑनलाइन पोर्टल स्मार्ट प्रदर्शन मूल्यांकन रिपोर्ट रिकॉर्डिंग ऑनलाइन विंडो को लॉन्च किया? तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर ने। जम्मू कश्मीर के अभी वर्तमान में लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा। तो ये जो smart performance appraisal report recording online window है, जिसे शॉर्ट में स्पैरो बोलेंगे, इसका उद्देश्य है सरकारी कामकाज को ज़्यादा से ज़्यादा पारदर्शी बनाना, ट्रांसपेरेंट बनाना। फिर है federation of automobile dealer association, इसके अध्यक्ष कौन बने अभी? विंकेश गुलाटी बने। बढ़ते आगे। फिर है किस राज्य के हरमल मिर्च को जीआई टैग मिला? तो आंसर होगा गोवा। और इसी तरह से आपको याद होगा कुछ समय पहले गोवा की खोला चिली को भी जीआई टैग मिला था। गोवा के कुछ और प्रोडक्ट्स जिनको जीआई टैग मिला, एक तो मोयरा बनाना और एक खाजे। खाजे एक तरह का स्वीट है, गोवा का ही है जिसको जीआई टैग मिला। फिर है किस राज्य सरकार ने कर्म सारथी प्रकल्प योजना शुरू की? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल सरकार ने। फिर अगला है Indian council for research on international economic relation के नए अध्यक्ष कौन बने? तो आंसर होगा प्रमोद भसीन। फिर है फॉर्ब्स के द्वारा जारी 2020 के सबसे महंगे एक्टर्स की सूची में टॉप पे कौन रहे थे? तो आंसर होगा ड्वेन रॉक जॉनसन। और इसके टॉप टेन में एकमात्र भारतीय एक्टर रहे थे अक्षय कुमार छठवें नंबर पे। फिर आरबीआई ने चेक से होने वाली धोखाधड़ी को रोकने के लिए किस नाम से एक सर्विस को, एक सुविधा को शुरू किया? तो आंसर होगा होगा पॉजिटिव पे नाम से। फिर है किस राज्य सरकार ने अरुणोदय स्कीम शुरू करने की घोषणा की? तो आंसर होगा असम सरकार ने। फिर है सबसे बड़े आदिवासी स्वतंत्रता सेनानियों के संग्रहालय का निर्माण किस राज्य में किया गया? तो आंसर होगा गुजरात में। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, रॉकेट इंजन का विकास और परीक्षण करने वाली पहली भारतीय निजी कंपनी का नाम बताइए। तो आंसर होगा स्काईरूट एरोस्पेस। अभी कुछ समय पहले इसी कंपनी ने three D printed rocket engine का भी निर्माण किया था, जिसका नाम सी वी रमन जी के नाम पर रखा गया था। क्या नाम रखा था? रमन। फिर संसद के लोकसभा के अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए कौन सी विदेशी भाषा शुरू की गई सीखने के लिए? तो आंसर होगा फ्रेंच। इसके बाद में जर्मन, स्पेनिश शुरू, रशियन वगैरह भी शुरू की जाएगी। फिर है किस राज्य सरकार ने वाई एस आर चेयुथा योजना शुरू की? वाई एस आर से आप लगा दोगे आंसर आंध्र प्रदेश। प्रदेश है क्या वैसे ये योजना?
तो इसमें महिलाओं को सशक्त व आत्मनिर्भर बनाने के लिए उन्हें बैंक से पिचहत्तर हज़ार रुपये तक का लोन दिया जाएगा इस योजना के अंतर्गत। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए कल के Current Affairs को भी रिवाइज करते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, संयुक्त राष्ट्र ने, यूनाइटेड नेशन ने 27 दिसंबर को किस दिन के रूप में मंजूरी दी है? तो आंसर होगा एपिडेमिक प्रिपेयर्डनेस डे के रूप में। फिर अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन बन गए? तो आंसर होगा उमर क्रेमलेव बन गए। इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा लाउजेन स्विट्जरलैंड में। फिर है कौन सा देश 2021 में यूरोपीय कराटे चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा क्रोएशिया। क्रोएशिया की कैपिटल जैगरेब है, करेंसी है क्रोएशियन कुना और इसके प्रेसिडेंट हैं जोरान मिलनोविच। फिर है यूनेस्को ने किनके नाम पर एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार शुरू करने की घोषणा की? बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर। बांग्लादेश के पहले राष्ट्रपति थे ये। यूनेस्को मतलब होता है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, जिसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको पेरिस, पेरिस फ्रांस में, जिसके हेड है ऑद्रे उजाले। फिर है खुद कमाओ घर चलाओ योजना शुरू की किसने? सोनू सूद ने, जिसमें वो गरीब लोगों को ई रिक्शा भेंट करेंगे। फिर है अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2020 किसने जीत ली? इस साल की आखिरी रेस थी, मैक्स वर्स्टैपन ने जीत ली है। ये नीदरलैंड के हैं और रेड बुल के ये ड्राइवर हैं। फिर है विश्व की सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी बन गई है? तो आंसर होगा इंग्लिश। किसके अनुसार? एथनोलॉग की रिपोर्ट के अनुसार। फर्स्ट पे इंग्लिश, सेकंड पे चीनी मंदारिन और तीसरे पे हिंदी। फिर है नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे हम मनाते हैं 14 दिसंबर को। फिर है किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने दुबई में इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन डबल खिताब जीत लिया? तो आंसर होगा अंकिता रैना ने। भारतीय टेनिस प्लेयर हैं ये। इन्होंने अपनी जॉर्जियाई साथी एकातेरिन के साथ ये खिताब जीता। फिर है किसने हैशटैग गॉट यू कवर्ड अभियान शुरू किया? भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। फिर है प्रतिष्ठित वर्ल्ड क्विजिंग चैंपियनशिप 2020 किसने जीती? तो आंसर होगा रविकांत अव्वा ने। फिर है किसने विकासशील देशों के लिए 9 बिलियन डॉलर की ए पी वी ए एक्स पहल शुरू की? तो आंसर होगा एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, जिसका हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है और इसके अध्यक्ष हैं मसात्सुको असाकावा। बढ़ते हैं आगे। स्टैटिक क्वेश्चंस देखते हैं जरा। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है, तंजानिया की कैपिटल क्या है? तंजानिया की कैपिटल डोडोमा है। तंजानिया की करेंसी है तंजानियन शिलिंग और इसके प्रेसिडेंट हैं जॉन पोम्बे मागुफुली। फिर है एम सैमुअल्स, ये किस देश के क्रिकेटर हैं? ये वेस्ट इंडीज़ के क्रिकेटर हैं। वैसे अभी इन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी थी और इन्हीं के साथ आपको याद होगा हमने पढ़ा था daily current affairs वाले लेक्चर में, ऑस्ट्रेलिया के शेन वॉटसन ने भी संन्यास की घोषणा कर दी थी। फिर इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक के ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी? स्मृति मंधाना बनी है। फिर नागालैंड की कैपिटल बताओ, नागालैंड की कैपिटल कोहिमा है। मुख्यमंत्री तो इसके नेफ्यू रियो हैं और लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं आर एन रवि। फिर इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना, ये Rajasthan की है। दूसरी बार मां बनने वाली महिलाओं को इसमें छः हज़ार रुपये मिलेंगे इस योजना के अंतर्गत। फिर है कैपिटल ऑफ भूटान, भूटान की कैपिटल थिम्पू है, करेंसी इसके एंगल्ट्रम है, प्रधानमंत्री लोटे त्शेरिंग। फिर है world TV day, world TV day हमने मनाया 21 नवंबर को। फिर बताओ women T twenty world cup को कब तक के लिए स्थगित कर दिया गया? 2023 में होंगे अब ये, पहले ये 2022 में होने वाले थे लेकिन अब इन्हें स्थगित कर दिया, अब ये फरवरी 2023 में होंगे। कहाँ पे होंगे वैसे? साउथ अफ्रीका में। और इसी तरह से जो पुरुषों का men's T twenty world cup है उसको भी 2022 के लिए स्थगित कर दिया, पहले 2021 में होने वाले थे वो, 2022 में वो होंगे ऑस्ट्रेलिया में। फिर है 2020 का बुकर पुरस्कार किसने जीता? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। डगलस स्टुअर्ट ने, स्कॉटिश लेखक हैं ये, अपने पहले उपन्यास शुगी बैन के लिए उन्होंने 2020 का बुकर पुरस्कार जीता है। फिर अगला प्रश्न इसी से मिलता जुलता रखा है आपके लिए, इंटरनेशनल बुकर अवार्ड 2020 का किसने जीता? ऊपर वाला था बुकर पुरस्कार, ये वाला है अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार। ये जीता मारिके लुकास रिजने वर्ल्ड ने, जो कि न्यूजीलैंड से हैं। इन्होंने अपने पहले उपन्यास द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग के लिए ये पुरस्कार जीता, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए, याद रखना। बढ़ते हैं आगे। अच्छा, डेज की बात करेंगे तो इंटरनेशनल लिटरेसी डे, साक्षरता दिवस हमने कब मनाया? तो आंसर होगा 8 सितंबर को। फिर है नेशनल हिंदी डे, ये हमने 14 सितंबर को मनाया। एक वैसे वर्ल्ड हिंदी डे होता है जो हम 10 जनवरी को मनाते हैं। फिर अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस ये मनाया हमने 15 सितंबर को। 15 सितंबर को इसकी थीम थी पार्टिसिपेशन यानी कि भागीदारी। 15 सितंबर को वैसे इंजीनियर्स डे भी मनाया जाता है। फिर है world ozone day, world ozone day हमने 16 सितंबर को मनाया, जिसकी थीम रही थी 32 इयर्स एंड हीलिंग। फिर है विश्व बांस दिवस, विश्व बांस दिवस हमने 18 सितंबर को मनाया। और 18 सितंबर को एक और डे मनाते हैं हम, विश्व जल निगरानी दिवस, वर्ल्ड वाटर मॉनिटरिंग डे। फिर अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस हमने मनाया 21 सितंबर को, जिसकी थीम रही थी क्लाइमेट एक्शन फॉर पीस। फिर है world tourism day, world tourism day हमने 27 सितंबर को मनाया, जिसकी थीम थी tourism and jobs a better future for all. फिर है world rabies day, world rabies day 28 सितंबर को मनाया गया।
फिर अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस, ये हमने पाँच सितंबर को मनाया। और विश्व समुद्री दिवस यानी कि वर्ल्ड मैरीटाइम डे, ये हमने मनाया चौबीस सितंबर को। क्योंकि देखो ये कोई फिक्स डे नहीं होता है, ये हर साल सितंबर के लास्ट थर्सडे को मनाया जाता है, तो ये आप याद रखना। सो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, मेहनत अच्छी लगती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना मत भूलना। एक बार फिर से आप लोगों को याद दिला दूं, सबसे पहले तो Crack EXAM एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना। अपडेट करने के बाद आपकी फार्मूला वन रेसेस जो हुई है उन पर क्विज़ अपलोड कर दी गई है, क्विज़ आप लगा लेना, अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना। और हाँ, अगर Crack EXAM एप्लीकेशन में अगर कोई एडवर्टीजमेंट आपको दिख जाता है तो प्लीज़ एक आध बार उन पर क्लिक ज़रूर कर दिया करें याद से। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।